किया हुआ है। पहली बात तो हम शुरुआत इस चीज़ से करते हैं कि जब कोई मैटर अगर कोई कोर्ट में पेंडिंग है, ये रहा वो वीडियो जो अपने आज सर जो जो ये हुआ है, अगर आप लोगों को पता ही होगा इस बारे में, तो इसके अंदर सबसे पहला सवाल ये उठ रहा उठ रहा है कि जो केस कोर्ट में पेंडिंग है, वो आदिल का हो या किसी का भी हो, जब कोई केस कोर्ट में पेंडिंग होता है तो आप उसके बारे में बात नहीं कर सकते हो, because ये एक विक्टिम है।
प्ले करो।
अभी तक कोर्ट ने किसी आरोपी को बाइज़्ज़त बरी नहीं किया हुआ है, तो बाइज़्ज़त बरी नहीं है तो आप उसके ऊपर ये चीज़ें कैसे सवाल उठा सकते हो। दूसरी चीज़ ये है कि काफ़ी डिफेमेटरी कंटेंट आया है, मानहानि की चीज़ें आई है, काफ़ी गलत अपशब्द यूज़ किए गए हैं उनकी तरफ से। तो हमने आज एक जो है अभी जस्ट थोड़ी देर पहले ही ओशीवारा पुलिस स्टेशन में कंप्लेंट फाइल किया डिफेमेशन का और आउटरेजिंग मोडेस्टी ऑफ वुमेन जो 509 के अंदर जिसका एफआईआर होता है, तो आज ही ये फाइल हुआ है। पुलिस स्टेशन ने हमसे सबका नंबर मांगा हुआ है, सबके नंबर हमने प्रोवाइड किए हुए हैं और अभी कार्रवाई इसके ऊपर चालू हो गया गया।
राखी जी किस पे ये डिफेमेशन का केस है अ, कुछ आप डिटेल में अगर बताना चाहो।
कौन से कौन से केस है? क्रिमिनल केस,
देखिए, क्रिमिनल केस है, इसके अंदर सेक्शन 509 हमने लगाया जो है आउटरेजिंग मोडेस्टी ऑफ वुमेन। हमने सेक्शन 500 लगाया जो डिफेमेशन, जिसकी सज़ा दो साल तक की जेल होती है अगर प्रूव हो जाए तो। अब इसमें जो शब्द है, जो अपशब्द है, वो इस तरीके से यूज़ किया है कि डॉग से कंपेयर किया है कि कुत्ते की तरह वो जंप मार देती है। ये अपशब्द यूज़, अल्फाज जो यूज़ करने के लिए हमें भी शर्म आ रही है, क्योंकि हम इस तरीके के तरीके से किसी को डिफेम नहीं कर सकते।
गटर बोले।
गटर बोला गया है और काफ़ी चीज़ें इस तरीके से अपशब्द यूज़ किए गए हैं, तो इसलिए हमने डिफेमेशन केस अभी उनके ऊपर फाइल किया है और हम वेट कर रहे हैं अभी कि हम आगे और भी चीज़ें प्रोसेस में है। हम जो है इनके ऊपर सौ करोड़ का डिफेमेशन का केस भी अभी प्रोसेस में है, वो भी हम करने वाले हैं।
तो ये राजश्री मोरे जी हैं, उनके लिए हमने आज ओशीवारा पुलिस स्टेशन में कंप्लेंट फाइल करी है हमने, जो आ, जो उन्होंने मुझे गटर कहा है और एक डॉग से, कुत्ते से कंपेयर किया है मुझे मुझे लिटरली कुत्ता कहा है।
बिल्कुल।
और हंड्रेड करोड़ का मानहानि का दावा इन प्रोसेस है राजश्री मोरे के खिलाफ।
उन्होंने भी कहा है कि उन्होंने भी कंप्लेन किया है आपके खिलाफ पुलिस में, तो क्या उसके बारे में कुछ जानकारी है आपको?
मेरे पास तो पूरी मीडिया में सब सबूत है। राजश्री मोरे जी के पास अगर मेरा एक भी प्रूफ है, क्या क्या बोला है आप बताइए,
नहीं, उन्होंने कंप्लेन किया है पुलिस में आपके खिलाफ।
राजश्री का सबसे बड़ा
क्या इल्ज़ाम क्या क्या है?
एक सेकंड, राजश्री का सबसे बड़ा इल्ज़ाम अ, जो है वो ये है आपके ऊपर कि आपने कहा है कि अ, राजश्री जो है वो अपने नेल आर्ट में अ, गलत काम करवाती हैं और
मैंने नहीं कहा ये बात। राजश्री ने अलॉटमेंट गलत काम करे तो मैंने नहीं कहा है, मुझे प्रूफ दो आप। और दूसरा इल्ज़ाम,
अ, उनका कहना है कि आपने उन्हें धमकी दी।
मैंने कोई धमकी नहीं दी है, मुझे प्रूफ दो। तीसरा,
उन्होंने कहा है कि उनके जितने भी नेल आर्ट वगैरह है, उनके जितने भी शॉप्स है वो आप आप चलाती हैं और you know आप उसको हाँ।
ऑनर हूँ, मैंने ऐसा बिल्कुल किसी को नहीं बोला, मुझे प्रूफ दीजिए।
मुझे कोई प्रूफ तो होगा ना। उन्होंने एक एनसी लिखाई है, कोई तो प्रूफ होगा। मुझे आप लोग मीडिया वालों से ही मैं मांगूँगी या पुलिस स्टेशन से मांगूँगी कि अगर मैंने कुछ बोला है मैसेज द्वारा या या फ़ोनों फ़ोन फ़ोन में या पर्सनली, तो मुझे आप प्रूफ दीजिए। मैं प्रूफ मांगती हूँ, बगैर प्रूफ के तो कोई मतलब ही नहीं है बात का। आपको प्रूफ दिया उन्होंने? क्या मीडिया को प्रूफ दिया जो इन्होंने मीडिया ट्रायल किया है आज? क्या उन्होंने मीडिया को प्रूफ दिया है?
देखिए, मैं एक चीज़ इसमें बोलना चाहूँगा, सॉरी टू होल्ड, आप अगर वो इंटरव्यू देखोगे राजश्री का, तो राजश्री ने जो बैकग्राउंड में जो बैनर रखा हुआ है, वो बैनर उनके नेल आर्ट का बैनर है। वो बैनर के बैकग्राउंड में वो जो इंटरव्यूज देना चाह रही है वो एक्चुअली पब्लिसिटी स्टंट है, क्योंकि वो एक तरीके से
तो मैं यही कहना चाहती हूँ कि राजश्री जी, आपने मेरे ऊपर जो आरोप लगाए हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस ली है, वो तो है ही है, लेकिन आप अपना नेल्स का जो स्टूडियो है वो लॉन्च कर रही थी, प्रमोशन कर रही थी।
प्रमोशन।
कौन होगा जो मुझ पे इतने एलिगेशन लगाया है और अपना नेल स्टूडियो का you know क्या बोलते वो बैनर वहाँ पे लगाया है, है ना? हम तो यहाँ अभी आज रेस्टोरेंट में बैठे हैं और ये तो रेस्टोरेंट का है, ये मेरा नहीं है, मेरा रेस्टोरेंट ये नहीं है। ये रेस्टोरेंट का यहाँ पे हमने उनसे इजाज़त लेकर इधर बैठे हैं, ये मेरा नहीं है। राजश्री ने अपना पब्लिसिटी स्टंट किया है और उन्होंने अपने जो नेल स्पा है, जो भी नेल स्टूडियो है, उन्होंने आ, उसको मतलब अपना बैनर पीछे लगाया है। अब मैं आपको बता देती हूँ, मैंने राजश्री को बोला जब हमारा दुबई में सब लफड़े झगड़े हो गए, फिर भी यहाँ पे आके मैं पैचअप नहीं करना चाहती थी। फिरोज़ और फाल्गुनी जी ने बोला आप लोग दोस्त हो आठ साल के, पैचअप कर लो, जाने दो। तो वो रेडी हुई थी। आज उन्होंने मीडिया में कहा है कि मुझे पता नहीं था, उनको पूरा पता था कि मीडिया आके आज मीडिया में दोनों का पैचअप होने वाला है, क्योंकि आस पास के दोस्त, दोस्तों में झगड़ा होता है, दोस्तों में तू तू मैं मैं भी होता है, तो जो दूसरे होते हैं दोस्त वो पैचअप कराते हैं।
बिल्कुल।
तो पैचअप मैंने, हम लोगों ने कर लिया और उन्होंने कहा है कि मैंने तीन महीने से राखी से बात नहीं करी है। अभी चार दिन पहले ही मैं नेल स्पा में जाके नेल्स कराई हूँ, बाल वॉश कराई हूँ। और पासपोर्ट की बात जो है, मेरे घर में राजश्री का आना जाना काफ़ी रहता है, कभी टिफ़िन लेकर आती है, कभी मिलने आती है, क्योंकि वो मेरी बहन जैसी है, माँ जैसी है। बहुत मेरा बुरे वक्त में उसने ख्याल रखा है, ये मैं नहीं भूल सकती।
मेरा गोल्डन पर्स में से पासपोर्ट चोरी हो गया। जब आदिल जेल से बाहर आए, आदिल ने कहा मेरा पासपोर्ट है तुम्हारी गोल्ड पर्स में। मैंने बहुत चेक किया, चेक किया, चेक किया और पर्स में से पासपोर्ट चोरी हो गया, मेरे पर्स में से। और मैं दो तीन दिन से स्ट्रेस में थी, काफ़ी टाइम से। तो मैंने राजश्री को बोला यार तेरे पास मेरा गलती से पासपोर्ट तो नहीं आ गया, बट मेरे घर से पासपोर्ट चोरी हो गया मेरे पर्स में से। तो राजश्री ने, राजश्री मोरे ने वो पर्स में से मेरा पासपोर्ट, आदिल का पासपोर्ट चोरी किया। मैं अभी इनको बता रही थी, वो गायब हो गया। आज उन्होंने दिखाया। मैंने उनको ये भी बोला यार तुम अभी मेरे पूछे बगैर उनको एक वॉइस मैसेज किया। राजश्री तो मैं, उसने बोला कि मेरे पास है और आज उसने बोला मैं आपको दे दूंगी, मेरे घर में काम चल रहा है, मैं अभी वो आपकी फाइल, आपका सब कुछ, पासपोर्ट जो है वो मैं अभी आपको नहीं दे सकती हूँ। लेकिन आज मीडिया के सामने शौक होकर उसने आदिल के हाथ में दिया, ना कि उन्होंने मुझे दिया। उन्होंने मेरे से, मेरे घर से ही चोरी किया, मेरे पर्स में से चोरी किया। लेकिन कोई फ़र्क नहीं पड़ता, वो तो आदिल का था, उनको दे दिया, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। वो आदिल, आदिल को ही बिलोंग करता है, लेकिन मेरे घर से चोरी हुआ तो उन्होंने चोरी किया।
बिल्कुल, देखिए आप लोग <clears throat> खुद समझिए और हमें बताइए। आप लोगों ने वो इंटरव्यू लिया राजश्री का, पीछे बैनर लगा हुआ है, बैनर का प्रमोशन हो रहा है, पचास मिनट का लगभग वो कुछ वीडियो और इंटरव्यू सामने आया हुआ है। आप लोग समझिए इस बात को कि कोई इंसान जो है किसी के घर में जिसका आना जाना है, वो क्लेम कर रहा है कि उसके पास पासपोर्ट है, वो पासपोर्ट उसको कैसे मिला वो नहीं बता रहा है, लेकिन वो ये बता रहा है कि ये पासपोर्ट मेरे पास है और मीडिया को इन्फॉर्म किया जा रहा है उनकी तरफ से कि हम ये रिटर्न करने को तैयार है अगर आप रिटर्न कर दो तो। तो अगर
Sorry sorry to interrupt you, उन्होंने बताया है कि ये पासपोर्ट राखी ने खुद उन्हें दिया था जब वो दुबई जा रही थी।
मैं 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 इसी बात पे आ रहा हूँ ये चीज़ कि ये जो है ये एक एक तरीके का वर्बेटिम है।
हाँ।
वर्बेटिम का मतलब होता है कि मैंने ये चीज़ कहा, उनके पास क्या प्रूफ है कि राखी ने वो चीज़ उनको दिया हुआ है, लेकिन राखी के पास ये बात फैक्ट है और जो वो डिनाई भी नहीं कर सकते कि उनका उस घर में आना जाना था, उनको इस केस के बारे में सब कुछ पता था। तो क्या ये हकीकत नहीं है कि केस में इनके साथ विश्वासघात हुआ है? क्योंकि लीगली भी अगर कोई इंसान इनको लीगली भी रिप्रेजेंट करता है तो हमारा भी एक पावर होता है कि हम ऑपोजिट पार्टी से बात नहीं कर सकते, हम ऑपोजिट पार्टी से कोई व्यवहार नहीं कर सकते। तो जब उन्होंने इस केस के बारे में वो वैसे क्लेम कर रही है कि उन्होंने हेल्प किया, वो साथ में खड़ी थी, जो डिनाई भी शायद नहीं कर रहे, लेकिन बात यह है कि क्या ये गलत नहीं है कि किसी के किसी ऑपोजिट पार्टी के सपोर्ट में एक बात की जा रही है तो, तो विश्वासघात है।
राजश्री मेरे साथ में खड़ी थी, हर मौके पर, कोर्ट के टाइम पे, मेरी मॉम के हॉस्पिटल के टाइम पे, हर जगह सिर्फ और सिर्फ पब्लिसिटी लेने के लिए, सिर्फ और सिर्फ उनके नेल आर्ट की पब्लिसिटी लेने के लिए। एक तरफ मेरी माँ हॉस्पिटल में है, मैं अधमरी हालत में, एक तरफ आदिल से मेरा कोर्ट केस चल रहा है, कोर्ट में जा रही हूँ, हर जगह जा रही हूँ, कोर्ट में जा रही हूँ तो वो आराम से आ रही है, नहा धो के रेडी होके। जब मीडिया आती है तब वो आती है, मैं तो सुबह उठ के चली जाती थी। जब भी उनके मेरे पास जगह नहीं होती थी तो मैं लखनवी जो रेस्टोरेंट है ना वहाँ पे जाती थी और ये लोग मेरे को ज़बरदस्ती खिलाते थे कि खा लो थोड़ा। तो सबको कहती थी, कह रहे तेरा चिकन टिक्का खाया है, तेरी बिरयानी खाई है, जल्दी से तुम्हारा बैनर लगा दो, मीडिया आने वाली है। संगीता को बोलती थी। मैं अधमरी हालत में थी, मैं होश में ही नहीं थी। वो जल्दी जल्दी पीछे बैनर लगा देते थे कि कहीं से वो दिख जाए। जब भी मैं नेल आर्ट में बाल वॉश कराने, नेल्स करने जाती थी तो वहाँ पे नेल आर्ट का बैनर लगा देती थी। राजश्री मोरे को मेरी जो दोस्त है उसको पब्लिसिटी के अलावा कुछ भी इंटरेस्ट नहीं था Rakhi Sawant से। जब भी देखो पब्लिसिटी, जब भी मैं नेल्स कराने जाऊँ, बाल वॉश कराने जाऊँ, तुरंत मीडिया को मैसेज कर देती थी कि राखी आइए हेयर वॉश कराने, जल्दी आ जाओ, राखी आइए नेल्स कराने, जल्दी आ जाओ। और भी सेलिब्रिटी वहाँ जाते हैं तो तुरंत सबको मीडिया को बोल देती ये सेलिब्रिटी आए जल्दी आ जाओ। बेचारे सेलिब्रिटी कुछ नहीं करते, वो आके पीछे बैनर स्टार्ट कर देती। जब मैंने दुबई से आने के बाद कहा कि अब मैं आपको प्रमोट नहीं करूँगी, तो उन्होंने हेयर वॉश कराने के, नेल्स करने के पैसे लेना शुरू कर दिए। पहले उनका ही मैसेज था, अरे तू तो मेरी बहन है, तू लैश करा, तू नेल्स करा, तू बाल करा, एक रुपया देने की ज़रूरत नहीं है। मैंने कहा नहीं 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 ऐसा नहीं चलेगा, ले लो। नहीं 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 तू मेरी बहन है, ज़रूरत नहीं है। तो मैंने कहा चलो ठीक है। मैंने आज तक कभी नहीं कहा कि वो नेल स्पा मेरा है, मेरे लिए प्रूफ लाओ। मैंने उसे कभी नहीं कहा। जितने उसने एलिगेशंस लगाए हैं, धमकियाँ, मैंने कभी भी कुछ भी नहीं। मुझे एक वॉइस मैसेज दे दो या फिर एक मैसेज दे दो धमकी का, या मैंने अगर कहा हो कि वहाँ पे इनलीगल कुछ हो रहा है, उन्होंने कहा कि कुछ इनलीगल हो, हो रहा है, मैंने बिल्कुल भी किसी को नहीं बोला। ये मुझे एक प्रूफ दे दो, एक प्रूफ। आदिल, मैं आपको मान गई आदिल, मेरे हस्बैंड Adil Khan Durrani, दोस्त दोस्त ना रहा, प्यार प्यार ना रहा, जिंदगी हमें तेरा एतबार ना रहा। तो आदिल खान दुर्रानी, जिसे मैं बेइंतहा प्यार करती थी, जिनसे मैंने निकाह किया था, आपने चारों तरफ से मेरा जो सपोर्ट था पूरा तोड़ दिया। जैसे राजश्री मेरी बेस्ट फ्रेंड थी, राजश्री को मैंने, आप लोग साक्षी है, बेस्ट बिजनेस वुमन का अवार्ड दिलाया। उन्होंने क्या कहा मीडिया में, आपके पास शायद बाइट होंगे, कि जितना प्यार मुझे राखी ने दिया कोई दे नहीं सकता। ये अवार्ड आज मुझे लोखंडवाला में बिजनेस वुमन का अवार्ड दिलाया Rakhi Sawant ने। मैं कुछ नहीं थी, मुझे सड़क से राखी ने आसमान पे पहुंचाया। आपके पास शायद वो बाइट होंगे, तो मैं मीडिया से कृपया करूंगी वो दिखा दीजिएगा। आज राखी ने मुझे जहां गई बड़े बड़े अवार्ड में, टैली अवार्ड में मैं गई थी, उनको इनवाइट नहीं था, लेकिन उनको स्टेज पे मैं लेकर गई कि मेरी फ्रेंड रहेगी। आपके पास बाइट है दोस्तों, हर वक्त उसको मैंने इज्जत करी, लेकिन आदिल जेल से आने के बाद जिस थाली में खाया उसी में नमक हरामी करी, उसी में छेद कर दिया राजेश। राजश्री तुम्हारी भी माँ है राजश्री, और वो सौ साल जिए, मेरी दुआ है। राजश्री मेरी माँ चली गई, मर गई, तुम आदिल के साथ मिलके ये स्टेटमेंट दे रही हो कि मैंने उस रात चिकन चिली बिरयानी खाया। मैं तो कहती हूँ कि तुम्हारी माँ सौ साल जिए, खुदा ना करे ऐसा कभी हो। अगर खुदा करे ऐसा हुआ ना तो तुम भी बिरयानी और चिकन चिली नहीं खाओगी। क्या यह मुद्दा यह है कि Rakhi Sawant ने बिरयानी और चिकन चिली खाई? क्या यह मुद्दा है?
पूरा आ गया आपके पास।
मुझे इन लोगों ने बिठाया, मैं मेरी माँ को जस्ट आइस में रखकर आई थी। उसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं?
प्लेटर
मोप। हाँ,
फ्लैट
आइस में रख के आते हैं ना, हाँ,
और
मोर मोर मोर।
मोर्प में रख के आई थी मैं। कौन सी बेटी, कौन सा बेटा इस दुनिया में होगा जो चिकन चिली और ये खाएगा? वो कहती है कि मैंने पूछा क्या खाएंगे, क्या मुझे तो नहीं पूछा गया था क्या खाएंगे। इन लोगों ने सबने उठा के मुझे टेबल पे बिठाया। क्या आप सोच सकते हैं कि टेबल पे बिठाने के बाद कोई बंदा वीडियो ले रहा है उस दिन का प्रूफ के लिए? मैं तो सपने में भी नहीं सोच सकती कि आगे क्या होने वाला है, तो इंसान वीडियो भी ले रहा है।
आदिल ने वीडियो लिया कि राजश्री ने वीडियो लिया, मुझे नहीं पता। मेरी माँ मरी हुई है, शौक में हूँ, इन्होंने बिठाया मुझे डाइनिंग टेबल पे, मुझे ही नहीं पता कि मैं दाल रोटी खा रही हूँ, मैं चिकन खा रही हूँ, मैं क्या खा रही हूँ, जो थाली में परोसा। सुबह की भूखी मैं क्या परोसा इन्होंने मुझे खिलाया। राजश्री ने कहा सबने मिलके खाया। क्या ये मुद्दा है क्या सबने मिलके खाया?
राखी जी आपने
मुझे गटर कहा, गटर का ढक्कन खोलूंगी, उन्होंने गटर कहा तो राजश्री मोरे, मैं मुझे गटर कहा ना आपने, जब अगर गटर का ढक्कन खुला ना तो उसमें से कूड़ा निकलेगा, ऐसा कूड़ा, ऐसी बदबू। अगर मैंने बोल दिया मीडिया में, अगर मैंने बोल दिया तो तुम पूरे लोखंड वाला में मुंह दिखाने के लायक नहीं रहोगी, समाज में मुंह दिखाने के लायक नहीं रहोगी। राजश्री मोरे, तुम्हारी जो लड़कियां जो अंदर है, जो सेलिब्रिटीज़ का सबका नेल्स करती है, उनको मुंह दिखाने के लायक नहीं रहोगी। अगर उस तुमने जो मुझे गटर का उसका ढक्कन खुल गया, लेकिन मैं तुम्हारी जैसा नहीं बनूंगी। बहुत तौहीन करी तुमने मेरी, मेरे हस्बैंड से मिल गई, मेरे साथ गद्दारी करी तुमने राजश्री मोरे, मेरे घर से पासपोर्ट चोरी किया तुमने आदिल का। मेरे और भी बहुत सारी चीज़ें राजश्री मोरे के घर में हैं, बहुत सारी चीज़ें, कपड़े, शूज़, फाइल्स, बहुत सारी चीज़ें हैं राजश्री मोरे के घर, क्योंकि मैंने उसे एक माँ का दर्जा दिया था। हर वक्त जहाँ जाती थी वो मेरे साथ रहती थी। तुमने तो यार पेट्रोल का पैसा, दाल चावल, रोटी सब्जी का भी गिना दिया। कोई भी माँ अपनी बेटी के लिए खाना लाती है, कोई भी माँ ये नहीं गिनवाती है। राजश्री मोरे, क्या प्यार है तुम्हारा राजश्री मोरे, लेकिन तुम मेरी दोस्त हो और हमेशा दोस्त रहोगी, लेकिन मेरे दिल में। लेकिन जो तुमने मेरे साथ किया है ना, आदिल ने तो जो आदिल पति पत्नी का तो झगड़ा बनता है, लेकिन ये सब बहती गंगा में हाथ धो रहे हैं। जब मैंने कहा कि आज के बाद मैं तुम्हारे नेल स्टूडियो का प्रमोशन नहीं करूंगी, बस राजश्री मोरे मुझे यूज मत करो, तो उन्होंने Adil Khan Durrani और शर्लिन चोपड़ा जी के साथ में हाथ मिला लिया कि अब राखी से तो कोई पब्लिसिटी नहीं मिलेगी, अब मैं इनसे पब्लिसिटी लूँगी। जो भी सेलिब्रिटी वहाँ पे आते हैं, पीछे वो अपना दरवाजे के पीछे अपना बैनर लगा देती है। राजश्री मोरे को ना दोस्त ना यार ना कुछ चाहिए सिवा उसकी पब्लिसिटी के। उसमें भी कोई बुराई नहीं है। हर इंसान अपनी अप, उनके ब्रांड की पब्लिसिटी चाहता है, हर इंसान।
बिल्कुल, लेकिन किसी को यूज़ करके नहीं।
लेकिन यार आदिल, शर्लिन जी और राजश्री मोरे और उनके वकील साहब, आप लोगों ने तो Rakhi Sawant को एक डस्टबिन, यूज मी कहते हैं ना, टिश्यू पेपर बना दिया। लेकिन मैं आप लोगों को बस आशीर्वाद ही दूंगी।